आप भोजबुरी पिक्चर देखने आए हो ना सबसे पहले आप इस सवाल का जबाब दो मैं आपको पिक्चर भी दिखाऊंगा चलिए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों मैं गारांटी देता हूँ कि आप इसका जबाब नहीं दे सकते कमेंट कीजिएगा आप नेचे जाके आप कमेंट जरूर कीजिएगा पहले आप देख लिजिए कि सवाल क्या है और सच में क्या आप इसका जबाब जानते हैं या नहीं जानते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए सबसे पहले चीज़ क्या है यह आप है यह आपका दोस्त है और यह कोई और है मतलब तीन लोग है द्यान से सुनिएगा ताकि आपको पूरा समझ में आए और दुबारा इसकीप करके आप मतलब दुबारा देख सकते हैं आगे पीछे करके कि सच में रियल में क्या ह क्या है और किसे तरीके से हैं यह आपका दोस्त है और यह तीसरे को았어ot II कि आपका ही दोस्त थे तीन लोग कहने का मतलब यही था है कि तीन लोग क सबसक्ता किसी रिंश्टरेंट प्योन्त में जा रहो है खाना खाने के लिए बहुझन करने क्लिए और एक जो प्लेट है खाने का वो 25 रुपय का है ध्यान से सुनिएगा एक प्लेट जो है वो 25 रुपय का है आप तीनों ने खाना खाया 25 प्चीस करके आपने 75 रुपया उसको दिया वहाँ जो मालिक बैठा होता है उसको 75 रुपे आपने दिया और 75 रुपे जैसे आप देते हैं तो फिर वो जो मालिक है वो 55 रुपे वापस करता है आपको वापस कर देता है और 70 रुपे रख लेता है बोलता है कि 55 रुपे मैंने छोड़ दिया आप ले जाओ ठीक है तो उसका जो नौकर होता है ध्यान से सुनिएगा उसका जो नौकर होता है वो ले के जाता है पैसे पैसे ले के जाता है वो उसका नौकर तो ले के जाता है तो सोचता है यह मैं 5 रुपे में 3 लोगों को कैसे दूँगा तो वो क्या करता है कि उसमें 2 र रुपय मतलब एक एक रुपय तीनों लोगों को दे देता है अब यह जो लोग हैं इनका 75 रुपय लगा था हिसाब जड़ा लगाई कि कल्कुलेट कीजिएगा कि 24 इसने दिया 24 इसने दिया 24 इसने दिया 24 इसने दिया 24 रुपय हो गया यह देखिए आप 24 में 3 से कल्कुलेट करेंगे तो 22 रुपय एगा ठीक है और 2 रुपय उस लड़के ने चुराया था याद है न हाँ तो यह दोनो यही है अगर आपके समझ में नहीं आया है तो आप इसको दुबारा देख सकते हैं और ध्यान से सुनिएगा कि एक रुपे की बात है कि एक रुपे कहां गुमो जाता है ठीक है तो उमिद करता हूँ कि आप समझ चुके होगे सवाल और आप इस सवाल का एंस्वार इस वीडियो में देंगे कमेंट में जागे देंगे अगर नहीं समझ में आएगा तो आप मुझे बताईएगा कमेंट में मैं इस पे एक वीडियो बनाके दूँगा आपको तब आप समझ जाएंगे कि क्या होगे दोस्त बात ऐसी है कि ये सवाल का मतलब नहीं है कुछ चीजे होती है जो हमारे समझ से बाहर होती है जो हम समझ नहीं सकते हैं ठीक है दोस्त तो चलिए दोस्त आज के लिए बस इतना ही आप वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजेगा और सब्सक्राइब कीजेगा और घंटी-वंटी का निसान दरूर दवाएगा क्योंकि मैं मोटिवेशनल और एजुकेशनल वीडियो ही डालता हूँ तो चलिए दोस्त आज के लिए बस इतना ही तत्ते के लिए जाहिन चायवारत